दोस्तों, ये बात तो हम सभी जानते हैं कि इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में स्ट्रगल कितना बढ़ गया है, चाहे वो पढ़ाई को लेकर हो या जॉब को लेकर। किसी भी अच्छी जॉब के लिए अप्लाई करने से पहले हमें सबसे पहले अपने resume पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। अक्सर हम कुछ छोटी-छोटी गलतियों के कारण सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं और फिर गलतियां पहचानना मुश्किल हो जाता है। इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुछ आसान टिप्स जिससे कि आप एक बेहतर resume बना पाएंगे और आपका ये resume आपके करियर को आगे बढ़ाने के साथ-साथ एचआर को भी इम्प्रेस कर लेगा। तो दोस्तों, अगर आप भी इस इफेक्टिव resume राइटिंग के लिए स्किल्स और टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि resume होता क्या है। तो resume एक फॉर्मल डॉक्यूमेंट होता है जो कि किसी पर्सन के द्वारा उसके करियर बैकग्राउंड, स्किल्स और अचीवमेंट्स को शो करने के लिए बनाया जाता है, जिसमें उसकी प्रोफेशनल और पर्सनल डिटेल्स के बारे में शॉर्ट में लिखा होता है, जैसे कि आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, आपका वर्क एक्सपीरियंस, आपके स्किल्स और आपके अचीवमेंट्स। दोस्तों, आपको इस resume की ज़रूरत तभी पड़ती है जब आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, लेकिन जहां पर आप अपने resume को सबमिट करेंगे वहां पर जो रिक्रूटर होगा वो आपके resume को देखकर ही आपको शॉर्टलिस्ट करेगा। अगर हम आपको आसान भाषा में समझाएं तो फिर आपका resume up to the point होना चाहिए, तभी आपको वो कंपनी इंटरव्यू के लिए बुलाएगी। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि resume में हमें क्या-क्या लिखना होता है। तो resume में आपको अपनी सारी इंफॉर्मेशन लिखनी होती है, यानी कि यहाँ पर आपको जो भी पॉइंट्स बताए जा रहे हैं वो सारे ही पॉइंट्स आप अपने resume में लिख सकते हैं, जिससे कि उससे रिक्रूटर को आपके बारे में सारी इंफॉर्मेशन मिल जाए। दोस्तों, सबसे पहले हम लिखते हैं अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन। तो resume में सबसे पहले आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन लिखनी होती है, यानी कि आपको सबसे पहले अपना नाम, अपने फादर का नाम, अपना address, email ID, phone number आदि चीजें लिखनी होती है। इसके अलावा आप resume को और इफेक्टिव बनाने के लिए अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो भी उस resume में ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद हम ऐड करते हैं अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस। आपने अपने एकेडमिक्स में जो भी कोर्स किए हैं उसे ज़रूर ऐड करिए और इसके साथ साथ अगर आपके पास कोई टेक्निकल एबिलिटी है तो फिर आप उसे भी इस resume में ऐड करिए। इसके अलावा दोस्तों, इसमें आपको अपनी स्किल्स के बारे में भी लिखना होता है, जैसे कि आपको टेक्निकल वर्क क्या-क्या आता है, रीडिंग और राइटिंग स्किल्स क्या-क्या हैं आपके पास, टास्क management आदि के बारे में आपको बताना होता है। इससे रिक्रूटर को ये पता लगता है कि आपने जिस जॉब के लिए अप्लाई किया है उसके लिए आप एलिजिबल हैं या नहीं। इसके अलावा दोस्तों, सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग है आपका वर्क एक्सपीरियंस। जिस जॉब के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, क्या आपने उस जॉब से पहले कोई जॉब किया है? अगर आपने इस जॉब से पहले किसी और जगह काम किया है तो वो आप अपने resume में ज़रूर लिखिए।
क्योंकि ये आपके resume को और स्ट्रॉन्ग बनाता है। लेकिन अगर आपने पहले कोई नौकरी या इंटर्नशिप नहीं की है, यानी कि अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, तो आपको वर्क एक्सपीरियंस लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने गोल्स को भी इसमें ऐड कर सकते हैं। आप ये जॉब क्यों करना चाहते हैं या आप अपनी लाइफ में क्या बनना चाहते हैं, ये आपको अपने गोल्स में लिखना होता है। अगला सेक्शन आता है रेफरेंस का। अगर आप किसी के रेफरेंस से उस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ये ज़रूर लिखना चाहिए, जिससे कि एम्प्लॉयर को ये पता लग सके कि आपको किसके थ्रू उनकी कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन मिली है। इसके अलावा दोस्तों, आप अपने अचीवमेंट्स के बारे में भी अपने resume में ऐड कर सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल होता है, इसमें आपको अपने अचीवमेंट्स के बारे में लिखना होता है। जैसे कि आपको कोई अवार्ड मिला हो, कोई सर्टिफिकेट मिला हो जो कि आपने जीता हो, उसके बारे में आप इसमें बता सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है जब भी आप अपना resume बनाएं। तो आपका resume काफ़ी इम्प्रेसिव होना चाहिए, resume अट्रैक्टिव होना चाहिए। ये ध्यान दें कि resume में ज़्यादा अननेसेसरी कंटेंट ना हो। resume एक या दो पेज का ही होना चाहिए। resume में आपकी प्रोफाइल को अच्छे से डिस्क्राइब करना चाहिए। दोस्तों, resume क्रिएट करते समय ये डिसाइड कर लें कि वो सिंपल फॉन्ट में ही लिखा हुआ हो। इसके अलावा ग्रामेटिकल एरर भी करने से बचें। resume को छोटा और इजी लैंग्वेज में रखें और आप कितनी सैलरी एक्सपेक्ट करते हैं ये भी आप उसमें क्लियरली मेंशन कर सकते हैं। resume में ये ज़रूर बताएं कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड। दोस्तों, resume बनाते समय कुछ गलतियां होती हैं, उनको बिल्कुल ना करें। जैसे कि resume को पढ़कर ही लगना चाहिए कि इसे सिंसियरली बनाया गया है, उसमें कोई भी फालतू बातों को जगह ना दे। resume से आपकी इमेज एक अच्छे पर्सन की फॉर्म में डिस्क्राइब होनी चाहिए, इसीलिए resume में उन्हीं बातों को शेयर करें जो कि सही हो। resume में ऐसी कोई इंफॉर्मेशन ना बताएं जिसका दूर दूर तक आपकी क्वालिफिकेशन से कोई रिलेशन ही ना हो। कभी भी किसी वर्ड का शॉर्ट फॉर्म ना लिखें। इससे हो सकता है कि उसकी फुल फॉर्म और उसकी जानकारी आपको पता हो लेकिन इंटरव्यूअर को नहीं। resume में कभी भी निगेटिव बात और अपनी वीकनेस ना बताएं, क्योंकि इंटरव्यूअर इसे अपने अकॉर्डिंग समझेंगे। इन केस जब वो इंटरव्यू के दौरान आपसे ये पूछते हैं कि आपकी वीकनेस क्या है, तो आप उन्हें अच्छे से एक्सप्लेन करके बता सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अपने resume में कभी भी कॉपी पेस्ट ना करें, क्योंकि इंटरव्यूअर का ये रोज का काम होता है, जिससे कि वो बहुत ही जल्दी पहचान जाएगा कि आपने कॉपी पेस्ट किया है। इसलिए किसी के भी resume से आप कॉपी पेस्ट ना करें। तो दोस्तों, ये थी सारी बातें जो कि आपको एक resume बनाते समय ध्यान में रखनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। और दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।